कहना the radical centre of three circles described on three sides this this and this. देखो हमें पता है कि जब भी अपन ट्राइंगल की तीन साइड्स को diameter कंसिडर करके सर्कल्स ड्रॉ करते हैं तो उनका जो radical सेंटर होता है वो कौन सा होता है? उस ट्राइंगल का ऑर्थो सेंटर। ठीक है, तो radical सेंटर जो होगा in this case radical centre जो होगा वो क्या होगा? Ortho centre of the given triangle. यानी कि जो ट्राइंगल दे रखा है हमें उसका ऑर्थो सेंटर अगर मैं फाइंड कर लूं तो radical सेंटर पे मैं पहुंच जाऊंगा। अब देखो यहाँ पर तीन इक्वेशंस आपको गिवन है जो कि ट्राइंगल की साइड्स को रिप्रेजेंट कर रही है। तो यहाँ पर फर्स्ट साइड ये रही, सेकंड साइड और थर्ड साइड। अब ये फर्स्ट और थर्ड साइड को अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो इस साइड का जो स्लोप है कितना है, फर्स्ट साइड का स्लोप कितना है, फोर अपॉन सेवन। सेकेंड वाली साइड इसका स्लोप देखो आप, सेकेंड वाली साइड का slope minus seven upon four आ रहा है, minus seven upon four, minus seven upon four. तो यहाँ पर M one into M two की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन आ रही है M one into M two की वैल्यू। जब M one into M two की वैल्यू माइनस वन आ रही है तो मैं क्या कहूँगा, ये जो दोनों साइड्स होंगी वो कैसी होंगी, आपस में परपेंडिकुलर होंगी, और परपेंडिकुलर होंगी तो ऑर्थो सेंटर इनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे लाई करेगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना है इस क्वेश्चन में, आपको <clears throat> बस अब इन दोनों को सॉल्व करना है। तो यहाँ पर सेवन से मल्टीप्लाई करो, सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा इधर, twenty eight, forty nine, seventy equal to zero. इसको फोर से करो multiply, twenty eight, sixteen minus sixty equal to zero. ठीक है, तो इन दोनों को अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूँ तो ये तो गया, ये कितना हो जाएगा, नौ और छः पंद्रह, sixty five plus one thirty equal to में जीरो। तो यहाँ पर y की जो वैल्यू निकलने वाली है वो टू आने वाली है। अब जैसे ही y की वैल्यू टू आ गई, आप इन दोनों में से किसी में भी पुट कर दो। यहाँ पर अगर आप पुट करोगे y की वैल्यू टू तो आठ माइनस पंद्रह कितना हुआ, सेवन, तो x की वैल्यू आ गई वन। ठीक है, तो वन कॉमा टू ये ऑप्शन हमारा सही बैठ रहा है। ठीक है।